Hello everyone. Today we are going to start the next tense which is past tense. और आज हम past tense के फर्स्ट पार्ट past indefinite के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपने जो प्रीवियस वीडियोस हैं प्रेजेंट टेंस की उनको अच्छे से देखा, अच्छे से समझा है। अब हम पास्ट की तरफ बढ़ते हैं। पास्ट पास्ट का मीन क्या होता है? पास्ट का मीन होता है एशियन, प्राचीन, अतीत, और टेंस जैसा कि टाइम और एक्शन से रिलेटेड है। और ऐसा एक्शन और ऐसा टाइम जो पास्ट हो गया है, जो स्पेंड हो गया है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इंडेफिनिट के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए सबसे पहले हम हिंदी का कोई सेंटेंस को पिक करते हैं जिसमें हमें क्या मिलता है इंडेफ पास्ट इंडेफिनिट के दौरान। पास्ट इंडेफिनिट के दौरान जब आप हिंदी का सेंटेंस देखेंगे तो आपको मिलेगा कि उसके एंड में था, थे, थी या ता था, ते थी, ती थी वगैरह, या उसके बाद आ, या, ए, बड़ा ए, छोटा ई, बड़ा ई इत्यादि आते हैं। ENGLISH के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बड़ा नॉर्मल सा स्ट्रक्चर है कि आपको क्या मिलेगा। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद we to और उसके बाद ऑब्जेक्ट, और उसके बाद आपका सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट कंप्लीमेंट हो सकता है, या आपकी फ्रेज हो सकती है, या आपका एडवर्ब हो सकती है। और लास्ट में जैसा कि अफर्मेटिव सेंटेंसेस होते हैं उनके लास्ट में क्या आता है, फुल स्टॉप आता है। तो गाइस एग्जांपल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जांपल को देखते हैं, राम ने पत्र लिखा या राम पत्र लिखता था, दोनों सेम सेंस देते हैं। तो इसको ट्रांसलेट करते हैं जैसा कि हमारा स्ट्रक्चर है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सेंटेंस के अकॉर्डिंग क्या हमारा पास्ट का पास्ट इंडेफिनिट से है। लास्ट में आपको क्या मिलेगा, आ या ता था, आ या ता था आपको मिलता है। तो अब हम सबसे पहले सब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करते हैं। सब्जेक्ट हमारा राम है। राम के साथ क्या लगाते हैं हम, राम को सब्जेक्ट में राम ही लिखा जाता है। उसके बाद आपने क्या करना है, वर्ब की सेकंड फॉर्म। सेकंड फॉर्म आपको पता है कि लिखना की जो लिखना की फर्स्ट फॉर्म होती है राइट और सेकंड फॉर्म होती है रोट। तो हम क्या लिखेंगे, Ram plus verb second form wrote, किसे लिखता है, पत्र को, अ लेटर। सेकंड एग्जांपल देख लेते हैं। उसने एक सांप देखा। उसने ही, सब्जेक्ट आपका ही हुआ, उसके बाद आपने सेकंड फॉर्म यूज करनी है, देखना, देखना, सी, सी, सा, सी। तो सेकंड फॉर्म क्या हुई आपकी? सा। किसको देखा? सांप को देखा। आपका ऑब्जेक्ट क्या है? एक सांप, अ स्नेक। तो गाइस आपका फुल सेंटेंस हुआ ही saw snake, he saw a snake, उसने एक सांप देखा। चलिए नेक्स्ट जो इसकी फॉर्म है सेंटेंस की वो है नेगेटिव फॉर्म, उसकी तरफ बढ़ लेते हैं। तो नेगेटिव फॉर्म में क्या होता है गाइस, सबसे पहले स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट मिलेगा, उसके बाद आपको जैसा कि हमने प्रेजेंट में do does जो कि प्रेजेंट फॉर्म थी, उसी do does की जो सेकंड फॉर्म है वो होती है आपकी did. सेकंड फॉर्म क्या होती है? डिड होती है। और गाइस एक साथ आप जो है एक ही सेंटेंस में डबल जो सेकंड फॉर्म है उसका यूज नहीं करते। तो डिड हमारे पास सेकंड फॉर्म आ गई है, तो सेकंड फॉर्म के बाद आपको क्या मिलेगा? आपको फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है, क्योंकि नेगेटिव फॉर्म है तो आपने हेल्पिंग वर्ब के साथ क्या लगाना है? Not use करना है। तो गाइस जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस है उसकी हेल्पिंग वर्ब जो है, सहायक क्रिया जो है वो क्या है आपकी? डिड है। और लास्ट में ऑब्जेक्ट और उसके बाद जो है sign of full stop. Example देख लेते हैं, वह कविता याद नहीं करती या उसने कविता याद नहीं की। गाइस यहाँ आपको कंफ्यूज हो सकता है कि उसने कविता याद नहीं की तो उसने कौन है, मेल है फीमेल है, तो you can use she और he, one out of both. But यहाँ पे आपको क्या यूज करना पड़ेगा, वह कविता याद नहीं करती, तो ये जो करती थी वो क्या है, फीमेल की ओर इंडिकेट करता है, तो आपने वह के लिए फीमेल वर्ड यूज करना, और फीमेल वह का क्या होता है, शी होता है। तो इसका स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लेते हैं। शी, उसके बाद did not, उसके बाद फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है, याद करना लर्न होता है, किसे लर्न करती है वो poem. She did not learn a poem. मैं कल स्कूल नहीं गया, मैं कल स्कूल नहीं गया। कल, कल में कई बच्चों को कंफ्यूज होता है कि कल के लिए हम यस्टरडे यूज करें या टुमारो यूज करें। तो गाइस टुमारो जो होता है वो आने वाला होता है, अपकमिंग डे होता है, नेक्स्ट डे आता है। और जो कल है, यस्टरडे जो है वो होता है आपका पास्ट डे। तो यहाँ पे कल नहीं गया मीन्स जो पीछे वाला है उसके लिए यूज किया गया है। तो स्ट्रक्चर के according subject plus did not plus, अब देखिए आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करनी है did not के साथ। I did not go to school yesterday. Yesterday जो है आपकी एक मेन एडवर्ब है पास्ट इंडेफिनिट की।
नेक्स्ट जो सेंटेंस का टाइप है वो है आपका इंटेरोगेटिव। और आपको पता ही है कि इंटेरोगेटिव जो सेंसेस होते हैं, सेंटेंसेस होते हैं, वो टू टाइप के होते हैं। एक वो जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं, यानी क्या से स्टार्ट होते हैं हिंदी में, और दूसरे जो डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड से या क्वेश्चन फैमिली से जो है स्टार्ट होते हैं। तो फर्स्ट जो टाइप है इंटेरोगेटिव का, उसका स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं फर्स्ट टाइप ऑफ स्ट्रक्चर के अंदर। तो हेल्पिंग वर्ब जो है पास्ट इंडेफिनिट की वो है आपकी डिड. तो आप सबसे पहले किसका यूज करेंगे, डिड का यूज करेंगे। उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद we one और उसके बाद ऑब्जेक्ट। और इंटेरोगेटिव फॉर्म जो है उसकी सबसे बड़ी आइडेंटिटी क्या है कि लास्ट में आपको क्या मिलेगा, साइन ऑफ इंटेरोगेशन। सेकंड जब फॉर्म है डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड या डब्ल्यू एच क्वेश्चन फैमिली में से कोई एक, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब जो कि डिड है, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद we one और उसके बाद ऑब्जेक्ट और लास्ट के अंदर आपका साइन ऑफ इंटरोगेशन। एग्जाम्पल देख लेते हैं फर्स्ट स्ट्रक्चर से रिलेटेड, क्या तुम फिल्म देखने गए थे? तो जब भी गाइस आपको पता है कि अगर क्या से स्टार्ट होता है कोई भी सेंटेंस तो उसमें हमेशा ही हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाता है। और ये जो सेंटेंस है वो किसका है, गए थे, ता थे, ती थी, ते थे, या ए आई ओ आओ। तो ये क्या है आपका थी। तो आपने क्या करना है, अब आप हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करेंगे। हेल्पिंग वर्ब क्या है पास्ट इंडेफिनिट की, वो है did. Did start में यूज किया, उसके बाद आपने सब्जेक्ट का यूज किया, सब्जेक्ट आपका यू है। उसके बाद अब गाइस यहां देखिए, देखना और जाना, दो वर्ब हैं यहाँ पे। तो दो वर्ब्स में से पहले हम किसको यूज करेंगे, उसके आफ्टर कौन सी को यूज करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, आप देखिए कि पहले आप कौन सा एक्शन कर रहे हैं, आप पहले जाते हैं या पहले मूवी देखते हैं। आप जाएंगे उसके बाद आपको मूवी देखने को मिलेगी, उस प्लेस पे आपको जाना होगा पहले। तो पहले जो एक्शन है आपका वो गोइंग है, फर्स्ट एक्शन आपका क्या है, गो है। तो उसके बाद आपकी क्या आएगी, वॉच आएगी। तो गाइस सबसे पहले आपने क्या यूज करना है, गो करना है। और जब दो वर्ब्स को कनेक्टेड करना हो तो कैसे करते हैं, टू, गो टू वॉच, देखने के लिए जाना। क्या देखने के लिए गए भाई, फिल्म। फिल्म क्या है आपकी, अ मूवी। नेक्स्ट जो टाइप है वो देख लेते हैं, तुम कल क्या देखने गए थे। तुम कल क्या देखने गए थे, तो आपका जो इंटेरोगेटिव जो साइन वर्ड है वो क्या है आपका, क्या। ये स्टार्टिंग, और इसको बस इतना सा ही डिफरेंट है कि ये आपको स्टार्टिंग में मिलेगा और ये आपको स्टार्टिंग में नहीं मिलेगा, बीच में कहीं सेंटेंस के आपको मिलेगा। तो क्या की ENGLISH होती है, व्हाट। जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियोस में एक्सप्लेन किए थे डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड या क्वेश्चन फैमिलीज से जो भी वर्ड थे उनको हमने एक्सप्लेन कर दिया है ऑलरेडी। तो वही सेम देखने और गए, तो पहले गए फिर हमने देखा।
तो क्या है गाइस, क्या की ENGLISH वर्ड, उसके बाद आपकी हेल्पिंग वर्ब did, सब्जेक्ट आपका यू, गो टू वॉच देखने जाना। क्या देखने गए? कल, कल यस्टरडे। तो गाइस कुछ इंपॉर्टेंट एडवर्ब्स चेक कर लेते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस की, जो इंपॉर्टेंट एडवर्ब्स हैं जो एग्जाम में बड़ी हेल्पफुल रहती हैं हमारे लिए। जब भी आपको वर्ब की फॉर्म फिल करनी होती है उसमें हमारा बहुत हेल्प करती हैं ये एडवर्ब्स। वो है आपकी लास्ट, यस्टरडे और एगो। तो guys exam point of view आपको कैसे करना है, जैसे कि आपको फर्स्ट सेंटेंस जो है दिया गया है, एग्जाम्पल के तौर पर देख लीजिए कि इस तरह से अगर सेंटेंस दिया गया हो, she dash go to see the Taj Mahal at Taj Mahal last year, ये है आपका लास्ट। और ये सारे क्या हैं, टाइम से रिलेटेड हैं, last Sunday, last Monday, last Tuesday, last day, last month, last year. Yesterday आपको ऑलरेडी टाइम मेंशन करता है, एगो टाइम कब, कितना पहले, 3 year ago, 2 year ago, 5 days ago, ये सारे क्या है, किसको, ये जो सारे वर्ड हैं वो टाइम को रिप्रेजेंट करते हैं। तो लास्ट ईयर, वैसे अगर लास्ट आ जाए I am standing in the last row, तो वहाँ पे वो लास्ट नहीं है, वो last row, last time, last time कौन सा है लास्ट टाइम, लास्ट ईयर। तो आपको यह क्या यूज करना है, यहाँ पे आपको एडवर्ब्स मिल गई है, लास्ट प्लस टाइम, ये तो ऑलरेडी टाइम को मेंशन करता है, इसमें भी टाइम होगा, लॉन्ग एगो, एगो टाइम से रिलेटेड है। तो आपने क्या फिल करना है, आपने गाइस सेकंड फॉर्म फिल करनी है, क्योंकि इसकी जो फॉर्म है, जो ये स्ट्रक्चर है फर्स्ट सेंटेंस का, वो आपका अफर्मेटिव है, और अफर्मेटिव में सब्जेक्ट प्लस वी टू, तो we to go की सेकंड फॉर्म होती है go went, went, third form होती है गो। तो गाइस आप यहाँ पे क्या फिल करोगे, वेंट। सेकंड जो है सेंटेंस को चेक कर लेते हैं, where you dash see me yesterday, यहाँ पे फिर से आपको वही एडवर्ब मिल गई आपको, यस्टरडे, यस्टरडे। और फॉर्म कैसी है गाइस, इंटेरोगेटिव फॉर्म है, और इंटेरोगेटिव का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस और sorry W H question word से रिलेटेड है, तो सेकंड स्ट्रक्चर है ये आपका, सेकंड टाइप है इंटेरोगेटिव फॉर्म का। तो आपको पता है कि सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली में से कोई वर्ड, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब कौन सी है गाइस, पास्ट इंडेफिनिट की डिड, तो यहाँ पे आप क्या फिल करोगे, डिड यू, और डिड के बाद क्या आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो सी का सी आ जाएगा। कैसे फिल करेंगे, did you see, where did you see me yesterday. तो ये था गाइस आपका प्रेजेंट इन पास्ट इंडेफिनिट। अब हम डिस्कस करते हैं पास्ट कंटिन्यूअस, जो कि सेकंड पार्ट है पास्ट टेंस का। पास्ट कंटिन्यूअस, पास्ट कंटिन्यूअस में क्या होता है गाइस, पहचान देख लेते हैं हिंदी के सेंटेंस की कि क्या हुआ, अंत में कंटिन्यूअस जहाँ पे आ जाता है वहाँ पे आपको रहा, रही, रहे जरूर मिलेंगे।
Means V one I N G being being ज़रूर मिलेगा आपको being I N G sing being तो आपका क्या आता है लास्ट के अंदर? रहा था, रही थी, रहे थे। बस फ़र्क इतना ही है प्रेजेंट कंटिन्यूस और पास्ट कंटिन्यूस में कि उसमें रहा है, रही है, रहे, हो, रहा हूँ, रही हूँ इत्यादि आता है। इसमें रहा था, रही थी, रहे थे, क्योंकि पास्ट की बात हो रही है तो पास्ट में चलते हैं। ENGLISH का स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले subject was were plus V one plus I N C plus object और लास्ट में फुल स्टॉप। तो गाइस यहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि आपने वोज कब यूज करना है और वर कब यूज करना है, और ये किसको क्लियर करता है, ये सब्जेक्ट को। सब्जेक्ट से ही आपको कंफर्म होगा कि आप वोज यूज करेंगे या वो यूज करेंगे। तो गाइस आपके लिए हिंट प्रोवाइड करवाया गया है यहाँ पे, जैसे कि विद्यार्थी कक्षा में शोर कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप हिंदी में पढ़ोगे तो आपको शोर हो जाएगा कि we are talking about past continuous tense. अब देखिए हमारा सब्जेक्ट क्या है, विद्यार्थी मींस स्टूडेंट्स। अब कंफ्यूजन सब्जेक्ट के बाद स्टार्ट होती है कि वो या वह। तो गाइस इसको क्लियर करने के लिए आपके पास एक हिंट है। हिंट है आपको आई ही सी it singular. अगर आपका subject I he she it और सिंगुलर नाउन में से है तो आपने क्या यूज करना है, वो उसका यूज करना है। और गाइस विद्यार्थी स्टूडेंट्स, स्टूडेंट आपका सिंगुलर नाउन नहीं है, प्लूरल नाउन है, तो स्टूडेंट्स के बाद आप किसका यूज करेंगे, वर का यूज करेंगे। तो स्टूडेंट वर। अब आपके पास क्या है, we one. क्या कर रहे हैं भाई, कर रहे हैं, करना, शोर करना, मेक, और I N G making, E को एंड करके I N G M A K I N G making, making क्या, noise, making a noise. Check कर लेते हैं। Students were making noise in the class, कक्षा में। आपकी फ्रेज क्या है, फिर से आपकी इन द क्लास। माली पौधों को पानी दे रहा है। गाइस पानी, बहुत से बच्चे क्या करते हैं, पानी को अलग लिखते हैं, देना को अलग लिखते हैं, ऐसे ही करना, काम करना, काम को अलग से मेंशन कर देते हैं और करने को अलग से मेंशन कर देते हैं। गाइस कुछ एक वर्ड ऐसे होते हैं जो sometime they are represent as noun और sometime they are represent as verb. तो पानी जो है, पानी देना, पानी देना का मतलब क्या होता है, वाटर। वाटर का मतलब पानी होता है, नाउन एज अ नाउन, और वाटर का मीन होता है वर्ब में भी आता है, पानी देने के फॉर्म में भी।
तो आपको सबसे पहले माली के बारे में जानना है। माली कौन होता है? भी गार्डन के अंदर जो वर्क करता है वो गार्डनर, जैसे प्ले करता है जो वो प्लेयर, और ऐसे ही जो गार्डन के अंदर काम करता है वो क्या हो गया? गार्डनर। गार्डनर, गार्डनर क्या है? सिंगुलर नाउन है। सिंगुलर नाउन के साथ आपको क्या यूज करना है? Was. Gardener was watering plants. Next form देख लेते हैं, नेगेटिव सेंटेंस की फॉर्म है आपकी। स्ट्रक्चर को चेक करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी मेंशन की गई थी अफर्मेटिव में भी, तो वॉज वर है और उसके बाद V one plus I N G plus object और लास्ट में sign of full stop. Example देख लेते हैं। हम पाठ नहीं पढ़ रहे थे, रहा था, रही थी, रहे थे। तो we are very sure about this type of sentence from which tense it is taken to. We, we के साथ क्या यूज करेंगे? वो, we were not reading a lesson. मैं धारावाहिक नहीं देख रहा। धारावाहिक मीन्स सीरियल, आप कह दो, नाटक बोल दो, कुछ भी। मैं आई, आई के साथ किसका यूज करेंगे? Was. I was not watching a serial. Next जो टाइप है वो देख लेते हैं। इंटेरोगेटिव जो सेंटेंसेस हैं उसकी टू टाइप होती हैं और इसमें ऑलरेडी क्या है आपको हेल्पिंग वर्ब यूज करनी होती है और हेल्पिंग वर्ब क्या है भाई? वॉज और वर, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद V one plus I N G plus subject और लास्ट में साइन ऑफ इंटरोगेशन। सेकंड जो टाइप है डब्ल्यू एच क्वेश्चन फैमिली से स्टार्ट होगी, वॉज वर किसके अकॉर्डिंग? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और I V one plus I N G plus subject और लास्ट में साइन ऑफ इंटरोगेशन। एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्या वह गीत गा रही है? गाइस यहाँ पे भी बड़ा कंफ्यूज करते हैं। गीत गाना, गीत गाना मीन सिंगिंग, सिंग, और गीत क्या होता है? सॉन्ग। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सॉन्ग वर्ब है या सिंग वर्ब है। सिंग, सिंग, संग होता है गाइस वर्ब, और सॉन्ग जो है आपका वो नाउन है। तो आप कैसे कन्वर्ट करेंगे इसको, क्योंकि ये जब क्या से स्टार्ट हुआ है तो आपको पता है कि स्टार्टिंग में हेल्पिंग वर्ब यूज करनी है, और रहा रही थी में आ गया तो आपका पास्ट कंटिन्यूस है। तो पास्ट कंटिन्यूस की हेल्पिंग वर्ब वॉज किसके अकॉर्डिंग? सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट हमारा शी है तो शी के अकॉर्डिंग क्या लगाते हैं? वॉज यूज करेंगे। Was she singing a song? Was she singing a song? Next type का सेंटेंस देख लेते हैं। तुम यहाँ क्या कर रहे थे? तुम यहाँ, यहाँ क्या, क्या मीन्स what. तुम, तुम के साथ क्या यूज करते हैं हम? Were. What were you doing here? What were you doing here? तो कुछ इंपॉर्टेंट एडवर्ब्स को देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट एडवर्ब्स कौन कौन से हैं गाइस? Those days, यहाँ पे एस का यूज कर लेना, those days.
Those days, at that time, at that moment, while. While से क्या रिलेशन है कि अगर टू सेंटेंस दिए हों आपको तो फर्स्ट अगर आपका पास्ट कंटिन्यूस का है तो आपका सेकंड भी क्या होगा, पास्ट। जैसे कि वो पढ़ रहा था जबकि उसकी बहन खेल रही थी, this type of he was reading while his sister was playing. Exam point of view check कर लेते हैं। जैसे आपको फर्स्ट सेंटेंस दिया गया हो एग्जाम्पल के तौर पर, they dash play cricket at that time. At that time आपकी एडवर्ब्स है और एट दैट टाइम किसकी एडवर्ब है, ये आपकी पास्ट कंटिन्यूस की। तो आपको पता है कि ये टाइप कौन सा है सेंटेंस का, ये है आपका अफर्मेटिव। और अफर्मेटिव में क्या करते हैं, subject plus helping verb plus V one I N G. और हेल्पिंग वर्ब पास्ट कंटिन्यूस की कौन सी है, वॉज वर है। तो गाइस सब्जेक्ट आपका दे है तो दे के साथ क्या यूज करोगे, वर, और प्ले के साथ क्या यूज कर दोगे, आई एन जी। तो क्या फिल करोगे आप, were playing, they were playing cricket at that time. Next sentence को चेक कर लेते हैं, what she do in those days. Those days, तो इससे भी आप श्योर होगे कि ये क्या है आपका पास्ट कंटिन्यूस है। पास्ट कंटिन्यूस और सेंटेंस की सेंस चेक कर लें, इंटरोगेटिव है। इंटरोगेटिव में क्या आता है गाइस, आपको जो सेकंड टाइप है ये इंटरोगेटिव की, W H question family plus helping verb. तो यहाँ पे क्या आएगा आपका हेल्पिंग वर्ब, she सब्जेक्ट और plus V one plus I N G. तो क्या फिल करोगे, व्हाट शी है, शी के अकॉर्डिंग क्या आएगा, was. What was she do plus I N G doing, was she doing, what was she doing in those days. तो गाइस ये आपका वर्क है, आपने इसे अच्छे से अंडरस्टैंड करना है और इससे रिलेटेड कुछ एक सेंटेंस बनाने हैं और सेंड कर देने हैं। That's all for today, have a nice day, thank you.